Welcome to Tez Education साथियों। शॉर्टकट की नामक टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस टॉपिक से लगभग दो प्रश्न साथियों आपकी परीक्षा में आना बिल्कुल तय है। तो आइए शुरुआत करता हूं, लेकिन उससे पहले साथियों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में आपको जो मैं प्रश्न कराने जा रहा हूं वो आपको बड़ी गंभीरता से लेने पड़ेंगे, क्योंकि ग्रुप टू परीक्षा में इस वीडियो में जो प्रश्न दिए गए हैं वो पूछे गए, पटवारी परीक्षा में भी प्रश्न ये पूछे गए, तो काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाते हैं। तो गंभीरता से पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा और इसके जितने भी मैं पार्ट लेकर आ रहा हूँ इस टॉपिक के, वो पूरे वीडियो देखकर जाइएगा, वरना पेपर के बाद साथियों पछताने से कोई फ़ायदा नहीं है। प्रभात एग्जाम पब्लिकेशन का आप एक किताब ले सकते हैं, कंप्यूटर सामान्य ज्ञान का, इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो कि थ्योरी के साथ साथ टॉपिक वाइज ऑब्जेक्ट प्रश्न इसमें साथियों आपको मिलते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपका, किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किसी फाइल को बिना रिसाइकिल बिन में पहुंचाए डिलीट करने के लिए किया जाता है? तो आप याद रखना ये जो शॉर्टकट की होती है, ये होती है साथियों आपकी कौन सी, शिफ्ट के साथ डिलीट बटन को दबाना। ठीक है, इसके माध्यम से आप किसी भी फाइल को बिना रिसाइकल बिन में पहुंचाए डिलीट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, एम एस एक्सेल में वर्ड फॉर्मेटिंग लागू अगर आप करना चाहते हैं या फिर वर्ड फॉर्मेटिंग को हटाना चाहते हैं तो कौन से शॉर्टकट की का यूज करते हैं? तो आप याद रखना इसके लिए साथियों हम कंट्रोल के साथ बी बटन का जो है यूज करते हैं। किसके? कंट्रोल के साथ वी का। ठीक, अगर कंट्रोल के साथ सी का यूज करने तो साथ करने से तो साथियों क्या होता है, कॉपी होता है। ठीक है, कंट्रोल के साथ ए का यूज करने से तो क्या है साथियों, सिलेक्ट ऑल हो जाता है। अगला प्रश्न बनता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है आपका, किसी सेल में मौजूद तारीख एंटर अगर आप करना चाहते हैं, एम एस एक्सेल की देखिएगा पूरी बातें चल रही हैं, तो आप याद रखना अगर आप तारीख साथियों एंटर करना चाहते हैं मौजूदा तारीख को, तो इसके लिए आप कौन सा बटन प्रेस करेंगे? तो आप याद रखिएगा कि इसके लिए साथियों कंट्रोल के साथ जो है अर्धविराम या बोले तो साथियों क्या सेमी कोलन बटन का यूज किया जाता है। कंट्रोल के साथ कौन सी सेमी कोलन बटन का यूज किया जाता है, जैसे क्या साथियों या फिर अर्धविराम, इस तरीके से आप याद रख लीजिएगा बस। ठीक है, इससे क्या है कि आप मौजूदा जो तारीख है वर्तमान में वो डेट जो है डल जाती है उसमें। प्रश्न है कि कंप्यूटर को रिबूट करने के लिए निम्न में से कौन सी कमांड दी जाती है? तो रिबूट अगर आपको करना है कंप्यूटर को तो इसके लिए आप कंट्रोल के साथ अल्ट, अल्ट के साथ डिलीट, ठीक है भाई, क्या control plus alt plus delete command के द्वारा जो है क्या होता है साथियों, कंप्यूटर को जो है रिबूट करने के लिए जो है कमांड दे सकते हैं। अगला प्रश्न बनता है आपका प्रश्न क्रमांक अट्ठावन, देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन फाइल स्वरूप है, कौन सा फाइल स्वरूप है जो जो विंडोज सेवन में साथियों सपोर्ट करता है? कहाँ पर? विंडोज सेवन में। तो विंडोज सेवन में साथियों जो फाइल सपोर्ट करती है वो है आपकी एन टी एफ एस। कौन सी है? एन टी एफ एस है। अगला प्रश्न बनता है आपका प्रश्न क्रमांक 59, देखिएगा कि तालिका को विभाजित करने के लिए शॉर्टकट की का यूज किया जाता है, वह कौन सी शॉर्टकट की है जो तालिका को क्या कर सकते हैं साथियों, तालिका को विभाजित कर सकती है। तो आप हमेशा याद रखना है, यह है आपके कंट्रोल के साथ शिफ्ट और एंटर। क्या है? कंट्रोल के साथ शिफ्ट और एंटर से आप तालिका को विभाजित कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि फॉर्मेट कमांड का कार्य क्या होता है? फॉर्मेट कमांड का कार्य निम्नलिखित में से क्या होता है? तो आप याद रखिएगा कि फॉर्मेट कमांड का कार्य साथियों सबसे पहला तो ये होता है कि नए ट्रैक और सेक्टर का निर्माण किया जा सकता है, सिस्टम फाइल कॉपी की जा सकती है, डिस्क फाइल पर उपलब्ध सभी फाइलों को डिलीट किया जा सकता है। ठीक है, ये सभी जो है फॉर्मेट कमांड के कार्य होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न बनता है, एम एस वर्ड में बर्तनी अगर आपको चेक करनी है तो कौन सी शॉर्टकट की का यूज करते हैं भाई एम एस वर्ड में, किसके लिए? बर्तनी चेक करने के लिए। तो आप याद रखना, वर्तनी चेक करने के लिए साथियों एफ सेवन कमांड का यूज किया जाता है। किसका? एफ सेवन का। प्रश्न है कि रीडू करने का जो कमांड है वह निम्नलिखित में से क्या होता है? तो आप हमेशा याद रखना कि रीडू करने का जो कमांड है साथियों वो होता है कंट्रोल के साथ वाई। क्या रहता है साथियों? कंट्रोल के साथ वाई रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कंट्रोल के साथ शिफ्ट और इसके साथ प्लस की दबाने से जो है क्या होता है? तो साथियों कंट्रोल के साथ शिफ्ट और शिफ्ट के साथ प्लस वाली जो की रहती है इसका यूज करने पर सुपर स्क्रिप्ट क्या है साथियों, सुपर स्क्रिप्ट पर जो है असर पड़ता है। किस पर? सुपर स्क्रिप्ट पर। ठीक है, कंट्रोल ध्यान से देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण है साथियों। Control plus shift plus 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 के साथ प्लस, ठीक है, कंट्रोल प्लस शिफ्ट और फिर क्या प्लस की। ओके, आगे बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न है आपका तिरसठ के बाद साथियों आपका प्रश्न क्रमांक चौसठ आता है। देखिएगा कि विषम का यहाँ पर आपको चयन करना है, कौन सा विकल्प जो यहाँ पर विषम दिया गया है। तो इसका सही जवाब साथियों dot N I C dot in. ठीक है, यह एक अलग है क्योंकि इसका उपयोग जो है भारत सरकार के information service and information and communication के द्वारा जो है साथियों किया जाता है। ठीक है, इसके लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है कि कंट्रोल प्लस जेड प्रदर्शित करता है साथियों क्या? तो आप याद रखना कंट्रोल प्लस जेड के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, तो आप याद रखना इसके साथ द्वारा साथियों हम क्या कर सकते हैं, अन क्या कर सकते हैं जल्दी बताइएगा। इसके द्वारा हम अनडू कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं साथियों, इससे हम अनडू कर सकते हैं कंट्रोल जेड से। क्या कर सकते हैं, अनडू कर सकते हैं। लेकिन हमने कुछ देर पहले देखा था कि कंट्रोल, कंट्रोल प्लस बाई अगर आप दबाते हैं तो साथियों इससे क्या कर सकते हैं, इससे रीडू कर सकते हैं। कंट्रोल बाई से रीडू, कंट्रोल जेड से साथियों क्या अनडू कर सकते हैं। ठीक, इस किताब में ये जो विकल्प दिया है ये गलत दिया है, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ रहता है वो सही रहता है किताब में। तो एक बार ए बी सी लिखने में गलती हो जाती है टाइपिस्ट से, लेकिन जो थ्योरी लिखा है वो सही रहता है, इतना आप याद रखना। ठीक है, जिनके पास किताब है ये वो अच्छे से याद रखना। प्रश्न है एम एस एक्सेस में मौजूदा डेटाबेस खोलने के लिए किसका यूज किया जाता है? तो साथियों एम एस एक्सेस में मौजूदा डेटाबेस को खोलने के लिए जो यूज किया जाता है वह कंट्रोल के साथ ओ की का यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस ओ, किसका? कंट्रोल प्लस ओ अर्थात किसका भाई? एम एस एक्सेस से मौजूदा डेटाबेस को ओपन कर देता है ये। अगला प्रश्न बनता है कि फाइल ओपन डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है? तो आप याद रखना फाइल ओपन डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए जो शॉर्टकट की रहती है साथियों, ये रहती है हमारी कंट्रोल के साथ एफ ट्वेल्व। कौन सी रहती है? कंट्रोल के साथ एफ ट्वेल्व। प्रश्न है कि कंट्रोल प्लस पी क्या प्रदर्शित करता है, बताइएगा। तो आप हमेशा याद रखना कि कंट्रोल प्लस पी प्रदर्शित करता है पेस्ट को। किसको भाई? कंट्रोल प्लस पी पेस्ट को प्रदर्शित करता है, यानी जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा भाई कंट्रोल प्लस पी किसको साथियों जो है यह प्रदर्शित करता है, बताइएगा पेस्ट को। तो आप याद रखना, देखिए कंट्रोल प्लस पी बोले तो पेस्ट बिल्कुल नहीं, पी अर्थात पेस्ट ऐसा बिल्कुल मत समझ लेना कभी भी, ठीक है, आप याद रखना। देखिए पेस्ट करने के लिए तो साथियों हम किसका कंट्रोल प्लस भी का यूज करते हैं, ठीक है, और कट करने के लिए साथियों हम किसका कंट्रोल प्लस एक्स का यूज करते हैं, और कॉपी करने के लिए साथियों किसका कंट्रोल प्लस सी का यूज करते हैं। तो भाई कंट्रोल प्लस पी किसके लिए? भाई साहब आप प्रिंट देते हो ना प्रिंट, तो प्रिंट के लिए भैया किसका कंट्रोल प्लस पी का यूज करते हैं, तो आप याद रखना, ठीक है। बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना है आप लोगों को, हालांकि बेसिक चीज़ें जो जिसके घर में कंप्यूटर होगा, जिसके पास कंप्यूटर होगा वो उसके लिए तो बहुत बेसिक चीज़ें ये, ठीक है। चलिए प्रश्न है निम्नलिखित में, लेकिन हर किसी के हाथ में कंप्यूटर नहीं होता साथियों, कौन सा विकल्प है जो एम एस वर्ड में प्रिंट प्रीव्यू विंडो को एनेबल करने का शॉर्टकट है? तो आप याद रखना इसका सही जवाब है आपका विकल्प C alt plus control plus I. क्या है? Alt plus control plus I का यूज जो है प्रिंट प्रीव्यू विंडो को एनेबल करने के लिए साथियों किया जाता है। अगला प्रश्न है कि डी ओ एस में डायरेक्टरी या फिर उप डायरेक्टरी बनाने के लिए किस आदेश का यूज होता है? डी ओ एस में डायरेक्टरी या फिर उप डायरेक्टरी बनाने के लिए यूज किया जाता है साथियों किसका? एम डी और एम के डी I R, ठीक है, इन दोनों का, ठीक है भैया, क्या है इन दोनों का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि भाई आपका दस्तावेज में से टेक्स्ट बदलने का शॉर्टकट क्या है? दस्तावेज में से, डॉक्यूमेंट में से टेक्स्ट बदलने का जो शॉर्टकट है वो क्या होता है? तो आप याद रखना इसके लिए साथियों कंट्रोल प्लस एच, क्या है भाई? कंट्रोल प्लस एच का यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और कंट्रोल प्लस are से क्या होता है? पैराग्राफ को साथियों राइट अलाइन का कार्य किया जाता है इससे। नेक्स्ट प्रश्न है कौन सी शॉर्टकट कुंजी है जो कॉपीराइट प्रतीक को बनाने में इस्तेमाल होती है? किसके लिए भाई? कॉपीराइट प्रतीक। कॉपीराइट प्रतीक क्या रहता है? ऐसे सी रहता है और फिर यह सर्कल में साथियों क्या है? बंद रहता है, ठीक है, इसका अर्थ है कॉपीराइट, ठीक है, यह कॉपीराइट का प्रतीक होता है। तो इसको बनाने के लिए कौन से शॉर्टकट कुंजी का साथियों यूज किया जाता है?
तो आप हमेशा याद रखना, कॉपीराइट प्रतीक को बनाने के लिए यूज किया जाता है साथियों अल्ट प्लस कंट्रोल और सी। क्या भाई, alt plus control plus C button का जो है यूज किया जाता है, इतना आप याद रखना, ठीक है भाई, किसको, कॉपीराइट प्रतीक को बनाने के लिए। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला प्रश्न है कि डॉस में फाइल कॉपी करने के लिए किस कमांड का यूज किया जाता है। किसमें भाई, डॉस में अगर आप फाइल कॉपी करना चाहते हैं तो कौन सी कमांड का यूज करेंगे भाई? तो आप याद रखना, डॉस में फाइल को कॉपी करने के लिए कॉपी कमांड का, कौन सी कमांड भाई, कॉपी कमांड का ही हम क्या है यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि हार्ड डिस्क के पार्टीशन बनाने के लिए डॉस का कौन सा कमांड यूज होता है? तो आप याद रखना, हार्ड डिस्क के पार्टीशन बनाने के लिए डॉस का जो कमांड यूज होता है वो है साथियों आपका कौन सा, तो आप हमेशा याद रखना यह सी डी होता है। कौन सा साथियों, सी डी कमांड होता है, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न आपका बने, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, हार्ड डिस्क के पार्टीशन बनाने के लिए साथियों डॉस का कौन सा, सी डी या फिर बताइए कौन सा, तो आप याद रखना साथियों सी डी या कौन, सब लोग आंसर भी कमेंट करें कि ये कठिन प्रश्न, एक बात याद रखना है, ये ग्रुप टू सब ग्रुप टू का ही प्रश्न है, ठीक है, ग्रुप टू सब ग्रुप टू का ही प्रश्न है, तो इस लेवल के प्रश्न साथियों बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक। तो आप याद रखना कि डॉस का जो है साथियों एफ डिस्क है, कौन सा है, एफ डिस्क इसका सही जवाब है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए इसका थ्योरी भी देख लेना कि हार्ड डिस्क के पार्टीशन बनाने के लिए डॉस का एफ डिस्क कमांड जो है यूज होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, डॉस में इंटरनल कमांड कौन सा है? तो आप याद रखना डॉस में जो इंटरनल कमांड है साथियों यह टाइम, टाइप और डायरेक्टरी है, ठीक है, विकल्प सी इसका सही जवाब है। तो आज के वीडियो में साथियों केवल इतने ही प्रश्न, आगे इस सीरीज को मैं और बढ़ाऊंगा, ठीक है, लगभग 150 प्रश्न हम इस पूरे टॉपिक में आपको कवर करवाएंगे, क्योंकि 2 से 3 प्रश्नों की बात है साथियों, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल साथियों।